तो हे एवरीवन, एक बार पुनः स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब प्लेटफॉर्म यानी कि Sandhya Computer Classes। मैं शरण कुमार एक बार फिर से आप सभी का तहे दिल से आभार व्यक्त करता हूं कि आप जुड़े हैं rscit के सबसे बेहतरीन चैनल यानी कि Sandhya Computer Classes के साथ। आप सभी की rscit मुख्य परीक्षा जो है अक्टूबर में होने वाली है, आ, उन सभी के लिए आप सभी लोग जो हैं ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में जुड़ जाए, क्योंकि आज का सेशन एक बार फिर से आप सभी के लिए काफ़ी शानदार होने वाला है। तो ज़्यादा समय न लेते हुए आप सभी के सामने आज का पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने पेश कर रहा हूं। उम्मीद रहेगी कि आप सभी को ये सेशन पसंद आएगा और अगर सेशन पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और चैनल पे पहली बार विजिट किया तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। सबसे पहले क्वेश्चन की बात करते हैं और काफ़ी आपका बड़ा क्वेश्चन है और ऐसे ही क्वेश्चन आपको rscit के एग्जाम में पूछे जाएंगे कि आपसे बोला है कि सत्य कथन की पहचान करनी है। अब आप कैसे पहचान कर सकते हैं कि इनमें से कौन सा सत्य कथन है। आपसे बोला है कि प्राइमरी स्टोरेज यूनिट में सेकेंडरी स्टोरेज यूनिट की तुलना में तेज एक्सेस टाइम और कम स्टोरेज कैपेसिटी होती है, तो ये बात तो एकदम बिल्कुल सही है। हालांकि आज की क्लास लाइव नहीं रहेगी क्योंकि थोड़ा सा समय होने की वजह से आज मैं आपको प्रीमियम क्लास दे रहा हूँ, लेकिन आप सभी लोगों को इस क्लास के साथ में छः बजे ही जुड़ना है और आप सभी को कमेंट देनी है क्योंकि मैं ये वीडियो आपका ऑफलाइन मैं भी देखूंगा जब आप लोग देखोगे, है ना। फिर आपके सामने है कि सेकेंडरी मेमोरी नॉन वॉलेटाइल होती है, तो ये भी बात एक बार पुनः सत्य हो जाती है कि भाई जितनी भी सेकेंडरी डिवाइस होती है वो सारी की सारी आपकी कैसी होती है, नॉन वॉलेटाइल होती है। फिर आपसे बोला है कि रैम एक प्रकार की स्थिर मेमोरी होती है, तो भाई ये वाला तो गलत है। हमें पता है कि रैम की जो आ, प्रकार होता है रैम का वो कैसा होता है, अस्थिर होता है, यानी वॉलेटाइल प्रकार की मेमोरी होती है। तो इसमें केवल एक और दो ही सही माने जाएंगे, यानी कि केवल एक और दो, ऑप्शन ए जो जो स्टूडेंट देगा उसका क्या माना जाएगा, करेक्ट माना जाएगा। तो आप सभी लोगों को यहाँ से पता रखना है कि भाई इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है आप सभी लिए कौन कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन ए। आगे फिर बात करते हैं आप सभी के सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की, और काफ़ी जल्द ही आपके सामने आज का सेकेंड क्वेश्चन आ रहा है। आप सभी लोगों को कमेंट भी देनी है, है ना, ताकि आप सभी लोगों को पता तो चले एक बार। हाँ जी, तो सेकंड क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे आ चुका है। वक्तव्य ए दिया है कि मॉनिटर तथा स्पीकर एक आउटपुट डिवाइस होती है, तो ये बात तो बिल्कुल सेट बैठ रही है कि भाई जो मॉनिटर और जो स्पीकर होते हैं वो आउटपुट होते हैं। सेकंड फिर आपसे बोला है कि स्कैनर और जो माइक्रोफोन होता है कि इनपुट डिवाइस होता है, तो ये बा-, बात भी कैसी है, सही बात है, यानी कि एक व दोनों आपके क्या हैं, सही है, आपके दोनों के दोनों विकल्प कैसे हैं, बिल्कुल करेक्ट माने जाएंगे। उम्मीद है कि आप सभी लोग ऑप्शन ए ही दे रहे होंगे।
आगे फिर बात करते हैं कि आपसे बोला है कि टीबी, केबी, जीबी, एमबी की मेमोरी को आरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। आरोही का मतलब होता है आपके बढ़ते क्रम में, कैसे करना है, बढ़ते यानी छोटे से बड़े की ओर। तो देखो सबसे छोटा आपका होता है केबी, यानी फर्स्ट पे अगर किसी को केबी दिख रहा है तो वो आपको कहाँ पे दिख रहा है, एक तो यहाँ पे दिख रहा है, ऐसे बढ़ रहा है, है ना, इसको थोड़ा उल्टा बनाया है तो ऐसे बढ़ रहा है, इसमें भी केबी आ रहा है, इसमें भी केबी आ रहा है, ये तो होगा नहीं। फिर केबी के बाद में आपका एमबी होता है, तो केबी के बाद में आप एमबी को देखो तो यहाँ पे ये इस वाले ऑप्शन में ही मुझे दिख रहा है, तो ये भी गलत हो जाएगा, ये भी गलत हो जाएगा। और उसके बाद में जीबी आता है, जीबी के बाद में टीबी आता है, यानी कि जो ऑप्शन सी है वह कैसा माना जाएगा, करेक्ट माना जाएगा। अब जो जो स्टूडेंट ऑप्शन सी के साथ में है वो बिल्कुल करेक्ट माने जाएंगे यहाँ से। आगे फिर बात करते हैं कि वेब में एक साइड से दूसरी साइट पर जाने की जो प्रोसेस होती है या प्रक्रिया होती है वो आपकी क्या कहलाती है, यानी कि आप किसी भी वेबसाइट पे काम कर रहे हो और आप अचानक से किस पे जा रहे हो, एक साइट से दूसरी साइट पर जा रहे हैं, तो वह आपकी प्रोसेस क्या कहलाती है, नेविगेटिंग कहलाती है। तो ये भी आप सभी को पता रखना है कि उम्मीद है कि आप सभी लोग जो है यही आंसर मुझे दे रहे होंगे। देखो स्टूडेंट, लेट से जुड़ने वाले जितने भी अभ्यर्थी हैं, आप अगर आज पहली बार Sandhya Computer के साथ में जुड़े हैं तो आप सभी से मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है कि आप लोग जो हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर दें और अधिक से अधिक अपना प्यार बना के रखिएगा, क्योंकि एक विश्वसनीय चैनल के साथ में आप जुड़े हैं जो हर बार आपको rscit exam में अच्छे स्कोरिंग के साथ में पास करवाता है और आपको भी जो है काफ़ी शानदार मार्क्स के साथ में जो है आपका रिजल्ट मिलने वाला है। आगे बोला है कि सिक्योर सील क्या होती है, तो स्टूडेंट आप सभी को पता रखना है कि यह किसी भी वेबसाइट के एक विश्वास का प्रतीक होता है, यानी कि एक कैसा है आपकी एक वेबसाइट होती है, यानी कि जो सिक्योर सील का जो संबंध होता है वो किससे होता है, आपके एक वेबसाइट से होता है कि वह आपकी वेबसाइट कितनी विश्वसनीय है, है ना। तो इसका संबंध क्या होगा, एक वेबसाइट से होगा, यानी कि इसको आ, और आपका ट्रस्ट सील भी बोला जाता है कि आपको कौन सी वेबसाइट के साथ में अपनी निजी जानकारी शेयर करनी चाहिए और कौन सी के साथ में नहीं करनी चाहिए, तो उसी लिए वेबसाइट को विश्वास का एक प्रतीक दिया जाता है और इसका संबंध एक वेबसाइट से होता है। आगे फिर बात करते हैं कि साटा का पूरा नाम क्या है, एस ए टी ए यानी कि साटा। साटा का पूरा नाम क्या होता है स्टूडेंट, जल्दी से जल्दी बताइए कि क्या हो सकता है इसका करेक्ट आंसर। और जैसा कि आप सभी को पता है, मैं एक दो बार ये क्वेश्चन आपको करवा भी चुका हूं कि साटा का जो पूरा नाम है सीरियल एडवांस टेक्नोलॉजी अटैचमेंट, यानी कि ऑप्शन सी जो है यहाँ से आपका करेक्ट माना जाएगा। आगे फिर बात करते हैं कि एक स्लाइड शो में स्लाइड चेंज होने पर डिस्प्ले के लिए अप्लाइड इफेक्ट क्या कहलाता है। उम्मीद रहेगी कि आप सभी लोग भी कमेंट करते जाएंगे और यहाँ से जो है आप सभी का जो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा स्टूडेंट, आपका स्लाइड ट्रांजिशन हो जाएगा ऑप्शन सी।
नेक्स्ट बात करते हैं कि प्रेजेंटेशन में विद्यमान सभी स्लाइडों पर एक जैसा प्रदर्शन चाहने के लिए निम्न में से किसका उपयोग कर सकते हैं। तो स्टूडेंट आप सभी को पता रखना है कि आप अगर पावर पावर पॉइंट में काम कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि सभी स्लाइडों पर हम एक ही जैसा प्रदर्शन अप्लाई करें तो आप जो है किसका उपयोग करेंगे, प्रेजेंटेशन डिजाइन टेम्पलेट, यानी कि ऑप्शन सी आप सभी का यहाँ से करेक्ट माना जाएगा। जो जो स्टूडेंट ऑप्शन सी के साथ में है भाई, आप लोगों की तैयारी काफ़ी शानदार और सही दिशा के अंदर है कि आप rscit exam में काफ़ी बेहतरीन मार्क्स लाने वाले हैं। आगे बढ़ते हैं कि मोशन पाथ क्या है। आप सभी के सामने आज का क्वेश्चन नंबर नौ कि मोशन पाथ क्या होता है। तो स्टूडेंट आप सभी को पता रखना है कि भाई आपके सामने जो नाम आया है मोशन पाथ, ये क्या होता है, एक स्लाइड पर आइटम को मूव कराने की विधि होती है। यानी कि आपने अपना जितना भी आइटम्स है एक स्लाइड पे डाल दिया है और आप उसको कैसे मूव करवाते हैं उसी का एक मेथड होता है जिसका नाम क्या है, मोशन पाथ होता है। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे आ चुका है आज का क्वेश्चन नंबर दस की Times New Roman, Comic Sans and Calibri एक प्रकार हैं। जल्दी से जल्दी आई होप आप सभी लोग सेशन के साथ में काफ़ी एंजॉय कर रहे होंगे। अगर सेशन पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और एक प्यारी सी कमेंट जरूर दें ताकि जितने भी आने वाले स्टूडेंट हैं उनको भी पता चले कि भाई जो है तैयारी काफ़ी शानदार करवाई जाती है। और जो है मुझे भी थोड़ा सा यहाँ से मोटिवेशन मिलता है कि भाई हमारे स्टूडेंट जब इतना प्यार दिखा रहे हैं तो हमें भी काफ़ी और दुगनी रफ्तार के साथ मेहनत करनी चाहिए। तो ये हमारे लिए एक मोटिवेशन के रूप में काम करता है, तो ऑब्वियसली आप सभी को ये करना चाहिए, है ना। तो यहाँ से फॉन्ट आप सभी का बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, Times New Roman, Comic Sans and Calibri. Next कि निम्न में से कौन सा मेलिंग शिष्टाचार के रूप में माना जाता है। तो भाई सभी लोग यहाँ से ध्यान रखना कि जो मेलिंग शिष्टाचार है वो किसको बोला जाता है, संक्षिप्त और उचित जो विषय होते हैं किसी भी ईमेल के अंदर उसी को आप लोग क्या बोलोगे, मेलिंग शिष्टाचार के रूप में जाना जाएगा। नेक्स्ट कि इनमें से एक साइबर खतरा नहीं है। देखो स्टूडेंट सबसे पहले तो आप सभी को पता होना चाहिए कि भाई साइबर खतरा क्या होता है। तो वे आपके सॉफ्टवेयर होते हैं जो आपके सिस्टम को नुकसान पहुंचाने का काम करते हैं। अब आपके सिस्टम को नुकसान बहुत तरीकों से पहुंचाया जा सकता है, व्हाटएवर वो जिससे भी आपके सिस्टम को नुकसान हो वो सभी आपके लिए साइबर खतरे में गिने जाएंगे। तो यहाँ से आप सभी को पता रखना है कि भाई virus, e commerce, denial of services and phishing जो आपको दे रखा है, यहाँ से ई कॉमर्स आप सभी के लिए काफ़ी बिल्कुल करेक्ट विकल्प हो जाता है। आगे फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे कि पेंसिल या पेन द्वारा किए गए निशानों को एक पूर्व निर्धारित पहचान का उपयोग किया जाता है। तो यहाँ से जो है आपको ओ एम आर के साथ में जाना होगा, जिसका पूरा नाम आपका ऑप्टिकल मार्क रीडर होता है। अगर पूछे कभी कि ओ सी आर क्या होता है तो ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन, अगर बी सी आर पूछे बार कोड रीडर, और अगर मीडी पूछे तो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट डिजिटल इंटरफेस। इतनी सी बातें अगर क्लियर हैं तो आप सभी का पेपर जो है काफ़ी शानदार जाने वाला है। आगे फिर बात करते हैं कि डी एस एल एक कनेक्टिविटी का प्रकार है, यानी कि आप अपने डिवाइस को इंटरनेट से कैसे कनेक्ट कर सकते हैं, वही नाम आप सभी के सामने दिया गया है। तो यहाँ से जो डी एस एल है इसका आपसे पूरा नाम पूछा है। उम्मीद है आप सभी लोग कमेंट में मुझे लिखेंगे कि इसका करेक्ट आंसर क्या हो सकता है। अब यहाँ से आपको जो बोला है डीएसएल का पूरा नाम डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन, यानी कि ऑप्शन बी आप सभी के लिए बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं कि सूत्र बनाने के लिए आप किसका उपयोग कर सकते हैं। आप सभी के सामने आज का क्वेश्चन नंबर पंद्रह, एक सूत्र बनाने के लिए आप किसका उपयोग कर सकते हैं, यानी कि आप अब किसके अंदर काम कर रहे हैं, एक्सेल के अंदर काम कर रहे हैं और आपको किसी भी फॉर्मूले को बनाना है तो आप इनमें से किस किस का इस्तेमाल करेंगे। तो सेल की जो वैल्यू होगी उसको भी आपको लेना होगा और सेल के जो रेफरेंस होंगे यानी सेल के जो संदर्भ होंगे उनको भी आपको लेना होगा। तो ऑप्शन ए जो है आप सभी के लिए काफ़ी करेक्ट विकल्प माना जाएगा। आगे बात करते हैं कि वर्कशीट में रो तथा कॉलम के टाइटल को होल्ड करने हेतु ताकि जब वर्कशीट को स्क्रॉल किया जाए तो वह स्क्रॉल ना हो, निम्न में से किसका उपयोग किया जाएगा। तो स्टूडेंट काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, और यहाँ से आप लोगों को याद रखना है कि आप लोग जब भी एक वर्कशीट में काम करते हैं तो रो और कॉलम के आप लोग टाइटल देते हैं और टाइटल को है जो आप जब वर्कशीट को स्क्रॉल करोगे तो ऐसा ना हो कि रो और कॉलम के साथ में और टाइटल भी स्क्रॉल हो जाए, तो इसीलिए आप लोग जो हैं क्या करते हैं, फ्रीज पेन्स कमांड करते हैं। ऑप्शन बी आप सभी के लिए बिल्कुल यहाँ से करेक्ट हो जाता है। आगे बात करते हैं कि वर्कशीट में हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइनों को क्या कहा जाता है। ये मैं रोजाना क्वेश्चन करवाता हूँ, आई होप आप सभी को ये आना चाहिए, है ना। यानी कि वर्कशीट आपकी क्या होती है, एक्सेल के अंदर जो बनी हुई आपकी शीट होती है उसी को वर्कशीट बोला जाता है, और इसके अंदर जो आपकी हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइनें होती है उसको स्टूडेंट आपका ग्रिड लाइंस बोला जाता है। यानी प्लॉट एरिया में दिखाई देने वाली हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइनें आपकी क्या कहलाती है, ग्रिड लाइंस। ऑप्शन डी आप सभी के लिए करेक्ट माना जाएगा। आगे फिर बात करते हैं कि एक्स एक्सेल टूल्स में कौन सा टूल्स एक अंतिम परिणाम से किसी अज्ञात वैल्यू की गणना करने के लिए इस्तेमाल में आता है। तो आप सभी को याद रखना है कि आप अब किसमें काम कर रहे हैं, एक्सेल के अंदर, और इसका एक ऐसा टूल है जो आपको अंतिम परिणाम यानी कि आपका जो लास्ट रिजल्ट होगा उसकी किसी अज्ञात वैल्यू की गणना करने के लिए आपके लिए इस्तेमाल में आएगा। तो इसका नाम स्टूडेंट क्या होगा, गोलसिक होगा, यानी कि ऑप्शन बी आप सभी के लिए काफ़ी करेक्ट विकल्प माना जाएगा। उम्मीद रहेगी कि आप सभी लोग भी कमेंट मुझे दे रहे होंगे। आज की लाइव क्लास किसी कारणवश नहीं हो रही है और ये जो क्लास है आज मैं आपको प्रीमियम दे रहा हूँ, तो आपको कमेंट वैसे ही करनी है, चैट का ऑप्शन ओपन रहेगा। आप सभी की कमेंट भी मैं रेगुलर जो है देखता रहूँगा, तो आप सभी लोग कमेंट साथ साथ में करते रहें। आज फिर आपसे बोला है कि सीडी तथा डीवीडी पर डेटा जैसे आपके संगीत, फोटो, दस्तावेज आदि को लिखने की जो प्रोसेस होती है वो स्टूडेंट क्या कहलाती है, तो आपको पता रखना है कि उसको हम सर क्या बोलेंगे, बर्निंग बोलेंगे। सीडी का मैं रोजाना पूरा नाम आपको बताता हूँ, जिसका पूरा नाम है आपका कॉम्पैक्ट डिस्क, और डीवीडी का होता है डिजिटल वीडियो डिस्क और डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क, दोनों होते हैं। ये एक ऑप्टिकल प्रकार की सेकेंडरी मेमोरी होती है। आगे फिर बात करते हैं कि आमतौर पर किस प्रकार का निजी ईमेल खाता आ, आ, का उपयोग आपके कंप्यूटर पर ईमेल को डाउनलोडिंग करने के लिए किया जाता है। अब देखो यहाँ से दो प्रकार के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। एक क्वेश्चन ये होता है कि कौन सा आउटलुक अकाउंट है जो आपके व्यापार सेटिंग में इस्तेमाल आता है। जब व्यापार सेटिंग बोले तो माइक्रोसॉफ्ट एक्सचेंज के साथ में जाना है, लेकिन आपसे बोला है कि निजी ईमेल खाते को डाउनलोड करने के लिए, तो फिर आप पीओपी के साथ में जाओगे। और पीओपी का जो पूरा नाम होता है स्टूडेंट आप सभी को याद रखना है पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल होता है। और फिर यहाँ से याद रखना कि जो आपको दे रखा है I M A P यानी कि इंटरनेट मैसेज एक्सेस प्रोटोकॉल, ये भी आपका किसका अकाउंट होता है, आपका आउटलुक अकाउंट होता है। आगे फिर बात करते हैं कि निम्न में से कौन सी सुविधा आपकी कंप्यूटर की स्थिति और सेटिंग को पिछली बार के समय वापस लाने के लिए इस्तेमाल में ली जाती है। तो आप सभी को याद रखना है कि इनमें से कौन सा होगा, आपका सिस्टम रिस्टोर पॉइंट होगा। ऑप्शन ए जो है आप सभी के लिए काफ़ी शानदार विकल्प माना जाएगा। आगे फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन और अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कि निम्न में से कौन सा एक प्रकार का यूजर अकाउंट विंडोज 10 में नहीं होता। देखो क्वेश्चन पे थोड़ा सा ध्यान देना, आपसे बोला है कि कौन सा नहीं होता है, तो यानी कि स्टैंडर्ड और एडमिनिस्ट्रेटर तो आपके दोनों होते हैं, तो हम क्या बोलेंगे कि भाई उपरोक्त में से कोई नहीं। अगर यूं बोलता कि कौन सा होता है तो ए व बी दोनों विकल्प आप लोग करते। एक चीज़ हमेशा याद रखना कि स्टैंडर्ड आपका हमेशा कैसा अकाउंट होता है, एक बेसिक अकाउंट होता है, जबकि जो एडमिनिस्ट्रेट है यह आपका कैसा होता है, एक विशेष अकाउंट होता है, यानी स्पेसिफिक आपका अकाउंट होता है। तो इतनी सी बातें आप सभी को क्लियर होनी चाहिए। आगे फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, आज के क्वेश्चन नंबर 23 और महत्वपूर्ण क्वेश्चन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कि निम्न में से कौन सा कंप्यूटर हार्डवेयर को चलाता है और अन्य सॉफ्टवेयर को चलाने के लिए एक मंच के रूप में कार्य करता है। तो स्टूडेंट आप सभी को पता रखना है कि ऐसा कौन सा सॉफ्टवेयर है जो आपके सिस्टम को चलाने का काम भी करेगा और अन्य सॉफ्टवेयर को चलाने का भी काम करेगा। तो हम बोलेंगे सर ऐसे को तो हम क्या बोलेंगे, ऑपरेटिंग सिस्टम। और ऑपरेटिंग सिस्टम के बहुत सारे नाम हैं, आपके विंडोज़ के जितने भी वर्जन है, मैक ओ एस है, लाइनेक्स है, यूनिक्स है, है ना, एंड्रॉयड है, आई ओ एस है, आपका जितने भी ये नाम मैंने जो लिए हैं ये सारे के सारे आपके ऑपरेटिंग सिस्टम के नाम होते हैं। आगे फिर बात करते हैं कि राजस्थान सरकार द्वारा लॉन्च किया गया क्लाउड बेस्ड स्टोरेज समाधान का उदाहरण कौन सा है। तो आप सभी को याद रखना है कि यहाँ से जो आपका करेक्ट आंसर है राज ई वॉल्ट हो जाएगा और ये जो है आपका डिजिटल डॉक्यूमेंट मैनेजर के रूप में जाना जाता है। कैसे जाना जाता है, डिजिटल डॉक्यूमेंट मैनेजर के रूप में जाना जाता है, डिजिटल डॉक्यूमेंट मैनेजर। और यहाँ से आपको याद रखना है कि ये जो है आपके एंड टू एंड जो है आपके जितने भी डॉक्यूमेंट है उनको स्टोर रखने का काम करता है, आपके इंटरनेट की ये सहायता लेता है। और इसके अलावा जो राज ई ज्ञान दिया है, एक शैक्षिक पोर्टल होता है, आरपीएससी आपका राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन है, और राज ई साइन आपका कस्टमाइज क्यूआर और फोटो सक्षम हस्ताक्षर प्रणाली होता है। आगे बात करते हैं कि ई कॉमर्स का पूरा नाम क्या है। तो स्टूडेंट आप सभी को याद रखना है कि ई कॉमर्स का मतलब क्या हो जाएगा आपका इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स। और इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स में क्या होता है, ऐसी वेबसाइट होती है जिसके द्वारा आप किसी भी प्रोडक्ट को खरीदते हैं या फिर बेच सकते हैं। यहाँ से बी टू सी वगैरह बहुत प्रकार हैं। कभी अगर आगे जैसे जैसे पढ़ते जाओगे वैसे वैसे आपको और भी ज़्यादा बातें समझ में आती जाएगी, क्योंकि रोजाना नए क्वेश्चन होते हैं तो आप सभी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आगे बात करते हैं कि निम्न में से किसके द्वारा एक नागरिक राजस्थान संपर्क पर शिकायत दर्ज कर सकता है। क्या टोल फ्री नंबर हो सकते हैं, क्या राजस्थान संपर्क पोर्टल हो सकता है, क्या राजस्थान संपर्क का मोबाइल एप्लीकेशन हो सकता है। तो आप बोलेंगे सर ये सभी के सभी सही होते हैं। और इसका जो नंबर होता है टोल फ्री नंबर वो कौन सा होता है, 181 होता है। तो ये भी सभी को पता रखना है। देखो राजस्थान संपर्क के अंदर किसी भी शिकायत को करने के आपके 5 स्टेप होते हैं। उसके अंदर जो है सबसे पहला रजिस्ट्रेशन, उसके बाद में आपका मॉडरेशन, उसके बाद में एलोकेशन, फिर आपका डिस्पोजल, फिर आपका वेरिफिकेशन होता है। तो ये सभी को पता रखना है। आगे बात करते हैं कि एसएसओ के तहत नागरिक कैसे पंजीयन कर सकता है, यानी कि आप क्या है कि एसएसओ के अंदर काम कर रहे हैं और आप किस किस बेस से जो है पंजीकरण अपना कर सकते हैं रजिस्ट्रेशन। तो आधार नंबर के जरिए भी हो सकता है, भामाशाह क्रमांक के जरिए भी हो सकता है। तो ए व बी दोनों विकल्प आपके सही माने जाते हैं। जीपीएस का पूरा नाम पूछा है स्टूडेंट, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। आई होप आप सभी जो है सेशन के साथ में एंजॉय कर रहे होंगे। अगर सेशन अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और एक प्यारी सी कमेंट आप लोग जरूर दें, है ना। और चैनल पर पहली बार विजिट किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जीपीएस का पूरा नाम पूछा है, जीपीएस का पूरा नाम ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम होता है। जबकि आपसे अगर यूं बोले कि जीआईएस का पूरा नाम क्या होता है तो जियोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम होता है। तो इतनी सी बातें सभी को क्लियर होनी चाहिए यहाँ से। आगे फिर बात करते हैं आज का क्वेश्चन नंबर 29 की हॉट स्पॉट के लिए किस कनेक्टिविटी की आवश्यकता होती है। अब देखो हॉट स्पॉट है, आप कभी ना कभी आप सभी ने आपके मोबाइल से कनेक्ट किया होगा किसी भी दूसरे मोबाइल को जब आपने इंटरनेट को शेयर किया होगा तब। तो हॉट स्पॉट को कनेक्ट करके फिर आप सभी को पता है कि कौन से माध्यम की आवश्यकता होती है, वाईफाई की। और वाईफाई के अगर पूरा नाम पूछे तो वायरलेस फिडिलिटी होता है। क्या होता है? वायरलेस फिडिलिटी होता है। अगर पूछे आपसे कि ब्लूटूथ क्या है तो ब्लूटूथ दो डिवाइसों के बीच में जो है फाइलों को शेयर करने के लिए होता है, एक आपका पेन प्रकार का ये नेटवर्क होता है। इतनी सी बातें सभी को क्लियर होनी चाहिए। इस क्वेश्चन का फिलहाल के लिए आंसर एक करेक्ट माना जाएगा। और महत्वपूर्ण क्वेश्चन एक और आप सभी की स्क्रीन पे कि निम्न में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम मल्टीटास्किंग को वास्तव में लागू नहीं करता है। देखो स्टूडेंट, मल्टीटास्किंग का मतलब होता है कि कोई सिस्टम एक समय में एक से अधिक कार्य कर सकता है, यानी बहुत सारे कार्य कर सकता है। लेकिन इनमें से एम एस डॉस यानी कि माइक्रोसॉफ्ट डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम एक ऐसा ऑपरेटिंग सिस्टम है जो केवल एक समय में एक ही काम को करता है। इसका मतलब ये सिंगल टास्किंग का एग्जाम्पल होता है। आगे फिर बात करते हैं कि खाली जगह उस डिस्क का नामित स्थान है जहां पर फाइलों को क्या किया जाता है, संग्रहित किया जाता है। तो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आई होप आप सभी को ये क्वेश्चन आना चाहिए। और आपसे बोला है कि फाइलों को कहाँ पर रखा जाता है बेसिकली, और आप सभी को पता है कि जो फाइलों को रखा जाता है वो किस में रखा जाता है, फोल्डर के अंदर। और फोल्डर के अंदर जो फोल्डर होते हैं उनको सब फोल्डर कहते हैं। कभी अगर पूछे कि फाइल क्या होती है तो डेटा का कलेक्शन, किसका, डेटा का जो कलेक्शन होता है वो आपकी फाइल होती है। जबकि फोल्डर एक ऐसे नामित स्थान होते हैं जहाँ पर फाइलों को रखा जाता है। आगे एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि असत्य कथन की पहचान कीजिए।
देखो, आप रिसाइकल बिन में हटाई गई फाइलों को पा सकते हैं, ये बात तो सही है। फिर बोला है कि यदि आपको कभी ज़रूरत है तो रिसाइकल बिन से किसी भी फाइलों को वापस ले सकते हैं, ये भी सही है। फिर बोला है कि आप रिसाइकल बिन में फाइलों को भेजकर डिस्क का रिक्त स्थान बढ़ा सकते हैं, ये बात गलत होगी। और आप, आपसे बोला है कि आप राइट क्लिक कर सकते हैं, एम्प्टी रिसाइकल बिन को सुनकर रिसाइकल बिन को साफ कर सकते हैं, ये भी बात सही है। लेकिन ये वाला नहीं होगा तीसरा, क्योंकि अगर ऐसा होता तो, तो फिर हमें जो है हमारा कंप्यूटर कभी जो है ओवरलोड होते ही नहीं, और हम क्या करते हैं कि फाइलों को रिसाइकल बिन में भेजते जाते हैं और हमारे जो सिस्टम में स्टोरेज बनता जाता है। लेकिन ऐसा नहीं होता कि वो अभी भी टेम्प्रेरी रूप से किस में पड़ी है, रिसाइकल बिन में, जब तक आप लोग परमानेंटली उसको डिलीट नहीं कर सकते और जब तक नहीं करोगे तब तक आपके सिस्टम का स्टोरेज का यूज़ करता है। आगे फिर बात करते हैं कि विंडोज़ 10 में इंटरनेट एक्सप्लोरर को रिप्लेस करके कौन सा वेब ब्राउज़र लाया गया है। देखो विंडोज़ 10 आपके बुक के अकॉर्डिंग सबसे न्यूनतम वर्जन है, लेकिन जो है सॉरी सबसे नवीनतम वर्जन है, लेकिन अगर यूं बात करें कि आज जो है मार्केट में विंडोज़ 11 आ चुका है तो आप सभी को यहाँ से क्लियर होना चाहिए। आगे फिर बात करते हैं कि यहाँ से रिप्लेस करके किसको इंटरनेट एक्सप्लोरर, और ये है क्या वेब ब्राउज़र, और आपसे पूछे इसके स्थान पे किसको लाया तो माइक्रोसॉफ्ट एज को लाया। आगे बात करते हैं आज के क्वेश्चन नंबर 34 की निम्न में से कौन सा राजस्थान संपर्क का चरण नहीं है। तो मैंने अभी नाम बोले थे registration, moderation, allocation, disposal, verification, और इनमें से स्क्रूटिनाइजेशन एक ऐसा नाम है जो कि आपको नहीं दिखा, इट्स मीन यही क्या होगा आपका करेक्ट आंसर होगा। आगे और आज के अंतिम क्वेश्चन की बात कर रहे हैं निम्न में से किस प्रकार के साइबर अटैक के द्वारा आपको चाही गई वेबसाइट की जगह किसी अन्य वेबसाइट पर ले जाया जाता है। तो स्टूडेंट आप सभी को याद रखना है कि इसका पूरा नाम आपका क्या हो जाएगा, डी एन एस पॉइजनिंग हो जाएगा। क्या हो जाएगा, डी एस एन पॉइजनिंग आपका यहाँ से बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। जबकि जो फिशिंग होता है वो क्या होता है कि यूज़र को ईमेल पे एक लिंक आता है जहाँ पे आपके नाम और पासवर्ड की मांग की जाती है। तो ये थे आज के हमारे top most 35 question. I hope आपको ये क्लास अच्छी लगी होगी। अगर क्लास अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल पे पहली बार विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब जरूर दें। आज के लिए इतना ही, मिलेंगे एक नेक्स्ट सेशन के साथ में, यानी कल तो वही समय रहेगा लाइव का छः बजे, तो कल अपन वापस लाइव मिलेंगे। आज जो किसी कारणवश जो है मुझे प्रीमियम आना पड़ा, तो प्रीमियम में चैट ओपन रहती है। आप सभी को जितने भी ये क्वेश्चन है और सेशन को जो भी बाद में भी देख रहे हैं, आप सभी को भी साथ में कमेंट जरूर करनी है, है ना। तो आज के लिए इतना ही, मिलेंगे कल एक अगले सेशन के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत।